Create a Mark Framework ते Spoken Tutorial वीच तोड़ा स्वागत है। इस Tutorial वेच असी कोहा वेच Mark Framework बनावना सिखांगे। इस Tutorial नू रिकॉर्ड करन लई, मैं वर्तों कर रहा हां Ubuntu Linux Operating System 16.04 अते कोहा वर्जन 16.05. इस Tutorial दी पालना करन दे लई, तो अनू Library Science दा ज्यान होना चाहिदा है। इस Tutorial दा अब्यास करन दे लई, तो अड़े System ते कोहा इंस्टॉल होना चाहिदा है। तो अड़े कोहा विच Admin Access वी होना चाहिदा है। जे कर नहीं, दा किरपा करके इस Website दे कोहा Spoken Tutorial दी लड़ी वेखो। शुरू करन तो पहला त्यान देओ के Frameworks नू Edit जा Delete किता जा सकता है। Super Librarian अपने Library दी लोड़ दे अनुसार अपने आप दे लई Frameworks बना सकते हो। चलो शुरू करते हां, मैं कोहा इंटरफेस दे जान दा हां। Super Librarian यूजर नेम Bella अते उस दे पासवर्ड ना लॉग इन करो। हो नसी कोहा इंटरफेस Super Librarian Bella विच हां। कोहा Administration ते जाओ। Catalog section विच Mark Bibliographic Framework ते क्लिक करो। एक नवा पेज खुलदा है। प्लस New Framework ते क्लिक करो। विर्वा परन दे लई एक नवा पेज खुलदा है Framework Code अते Description Framework Code दे फील्ड विच मैं BK टाइप करांगा। Description दे लई मैं Books टाइप करांगा। फिर हेठा Submit बटन ते क्लिक करो। खुलन वाले नवे पेज ते Code B के ते जाओ। उदारन दिलाई Books, Actions टैब तो Mark structure ते क्लिक करो। एक नवा पेज Mark Framework for Books खुलदा है। इस Title विच इत्थे OK बटन ते क्लिक करो। समान Title Mark Framework for Books देनाल एक होर पेज खुलदा है। ए तेंसो ब्याली टैग्स विच्चों एक तोंवी टैग्स नों दिखाऊंदा है। हालां कि तुसी अपने स्क्रीन ते ज्यादा गिंती वेच टैग्स वेख सकते हो। द्यान देओ कि इत्थे कुल तेंसो ब्याली डिफॉल्ट टैग्स हन। मैं Books लई कुझ ही टैग्स नों चुनागा। तुसी अपनी लोड़ देनुसार टैग्स चुन सकते हो। द्यान देओ कि इत्थे एडिट अते डिलीट ऑप्शन्स टैग हन। मैं दिखाऊंता हां कि इन अनु किमें डिलीट करना है। मैं टैग नंबर 010 लाइब्रेरी ओफ कॉंग्रिस कंट्रोल नंबर चुनागा। सज्जे पासिवल डिलीट टैप ते क्लिक करन ते एक पॉप अप विंडो आउन दी है। कन्फर्म डिलीशन ऑफ टैग 010 येस डिलीट दिस टैग ते क्लिक करो। एक होर विंडो टैग डिलीटिड मैसेज दिनाल दिखाई देन दी है। उक्के ते क्लिक करो. Mark Framework for Books पेज फिर तो खुलदा है. इस पेज ते टैग नंबर 010 हुन नहीं दिखाई देवेगा. इस तरह किसे हो टैग्स नूँ डेलीट करो, जो किसे विशेश आइटम टाइप नल सबंद्यत ना होवे. टैग्स नूँ एडिट करन देली, एक्शन्स ते जाओ, आते एडिट ओप्षन नूँ चुनाँ. मैं टैग नंबर 000 लीडर नू चुनाँगा. फिर एडिट ते क्लिक करो. हेट लिखे फील्ड कोहा द्वारा डिफाल्ट रूप ते पार चुके हाँ. लेबल for LIB, लेबल for OPEC. ठ्यान देओ के लेबल for LIB स्टाफ क्लाइंट विच दिखाई देवेगा. लेबल for OPEC, OPEC दे मार्क व्यू विच दिखाई देवेगा. अपनी लोड़ दे अनुसार रिपीटेबल चेक बाक्स नू चेक करो. कोहा डिफॉल्ट तोरते में डेटरी लई चेक बॉक्स नूँ चेक करेगा मैं रिपीटेबल चेक बॉक्स नूँ चेक करांगा त्यान देओ जेकर तुसे रिपीटेबल ते क्लिक कर देओ तां फील्ड देख कोल केटालॉगिंग विच एक प्लस चिन होवेगा ए मूल तोरते तिन तो ज्यादा लेख का जां संपाद का देलाई जरूरी है जो तौन नू उससे टैग दे कई विरवया नू जोड़न दी आगया देंदे हन जेकर कोहा द्वारा मैं डेटरी नू क्लिक जां संचालित तोरते चुने आ गया है ता उस समय तक रिकॉर्ड सेव नहीं हो सक्दा जदू तक के तुसी इस विशेश टैग देले कोई वैल्यू ना परो कोहा इंटरफेस ते वापिस जाओ सारे वेरवय परन्दे बाद सेव चेंजिस ते क्लिक करो खुलन वाले नमे पेज विच त्यान देओ के टैग नंबर 000 दे लई लीडर, रिपीटेवल अते मेंडेटरी येस ते रूप विच दिखाई देवेगा इस तो बाद सिख देहां के अथोरिटी फाइल नू किमें समर्थावान करना है कोहा एड्मिनिस्ट्रेशन ते जाओ अते ग्लोबल सिस्टम प्रेफरेंसिस ते क्लिक करो एक्विजीशन्स प्रेफरेंसिस खुलदा है खब्बे पासेवल टैब दी सूचीतों अथोरिटीस ते क्लिक करो जनरल सेक्षन वेच्विज वेल्यु ओफ प्रेफरेंस बदलना शुरू करो ओथ डिस्प्ले हिरार्की देलाई ड्रोपडाउन तों डिस्प्ले चुनो ओटो क्रिएट अथोरिटीस देलाई जनरेट चुनो बिबलियो एड्स अथोरिटीस देलाई अलाव चुनो मार्क अथोरिटी कंट्रोल फील्ड 008 अते युनी मार्क अथोरिटी फील्ड 100 नू इस तरह ही चड़ देओ जिमें ए है यूज अथोरिटीस फॉर ट्रेसिंग देलाई कोहा डिफाल्ट तोरते यूज चुन्दा है लिंकर सेक्शन वेच डिफॉल्ट वेल्यूनू केटालोग मड्यूल रिलिंक देलाई बरकरार रख्या जाना चाहिदा है लिंकर कीप स्टेल लिंकर मड्यूल लिंकर आप्शिन्स लिंकर रिलिंक हुन सेव अल अथॉरिटीज प्रेफरेंसिस ते क्लिक करो हुन तुसी कोहा दे सुपर लाइब्रेरियन अकाउंट तों लोग आउट कर सकदे हो जेहा करंदे लई उपर सज्जे कोने ते जाओ स्पोकन ट्यूटोरियल लाइब्रेरी ते क्लिक करो और ते ड्रॉप डाउन तों लोग आउट चुनो ए मार्क फ्रेमवर्क लेई जरूरी सारे सेटप नूँ पूरा करदा है संखेप वेच इस ट्यूटोरियल वेच असी कोहा वेच मार्क फ्रेमवर्क बनावना सिख्या नियत कमद रूप वेच सीरियल्ज लाइए एक नवा मार्क फ्रेमवर्क बनाव हेठा दित्तेगे लिंक टे उपलब्ध वीडियो स्पोकन टुट।रियल प्रोजेक्ट दा सार कर दी है, किरपा करके इसनू डाउनलोड करो अते देखो Spoken Tutorial Project Team Spoken Tutorial दी वर्तों करके वर्कशापां चलाऊंदी है अते परमान पत्तर भी दिन दी है ज्यादा जानकरी देले किरपा करके सानू लिखो किरपा करके टाइम दिनाल अपने प्रशना नू इस फोरम विच पोस्ट करो Spoken Tutorial Project नू NMEICT MHRD पारत सरकार्दे द्वारा फंड किता जान्दा है इस मेशन ते ज्यादा जानकरी इस लिंक ते उपलब्द है IIT Bombay तो मैं नवदीप तोड़े तो इंजाज़त लेंदा हा सडेनल जुडनली तनवार